दोस्तों welcome to our official YouTube channel Exam Concept पे। दोस्तों, जैसे कि आपके कमेंट आ रहे थे, इस वीडियो में हम बात करेंगे जो केंद्रीय विद्यालय संगठन यानी 2022 की रिक्वायरमेंट है, इसमें जो है ELIGIBILITY CRITERIA क्या होने वाली है न्यू पोस्ट की, जिसमें पीआरटी के लिए क्या चाहिए, टीजीटी के लिए और पीजीटी के लिए। ELIGIBILITY CRITERIA को लेकर जितने भी डाउट थे आपको मैं यहाँ पे बताऊंगा, अंत तक बने रहिए। छोटी सी वीडियो बनेगी 2 से 3 मिनट की, आपकी सारी डाउट क्लियर हो जाएंगे, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है कि जो नया KVS का विज्ञापन आया उसमें ELIGIBILITY CRITERIA क्या रहेगी। इस ELIGIBILITY CRITERIA को पे बात करने से पहले आपको सबसे पहले इसकी एक मेन ELIGIBILITY CRITERIA जो होता है एज का, एज पे बात कर लें, क्योंकि डिफरेंट पोस्टों के लिए डिफरेंट एज होती है, यानी पीजीटी के लिए कुछ और एज, टीजीटी के लिए कुछ और, पीजीटी के लिए कुछ और। तो आइए आज की वीडियो शुरू करते हैं और अपने एज वाले क्राइटेरिया पर चलते हैं। अगर एज वाले क्राइटेरिया पर देखेंगे तो एज लिमिट क्या है, इसकी एज लिमिट पे अगर हम बात करें तो इसकी एज लिमिट आपको देख रहे हैं पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के लिए यानी पीजीटी के लिए 40 साल मैक्सिमम होनी चाहिए, मैक्सिमम 40 साल प्लस इसमें जो एज रिलैक्सेशन होगा एससी को 5 साल प्लस बीसी को 3 साल, महिलाओं को 10 साल और ऐसे ही है तो उसका मैं बता दूंगा। तो ओवरऑल ये है कि एज लिमिट 40 साल आना चाहिए। ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर यहाँ के लिए 35 साल का ELIGIBILITY CRITERIA यहाँ पे है। प्राइमरी टीचर पीआरटी के लिए 30 साल का है। तो इसमें अपने रिलैक्सेशन जो रिलैक्सेशन है उसके अनुसार देख लीजिएगा। अब मेन टॉपिक जो हमारा है ELIGIBILITY CRITERIA का कि केंद्रीय विद्यालय में क्या चाहिए, तो आइए एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे पीआरटी के लिए, यानी पीआरटी की बात करें, प्राइमरी टीचर की बात करें तो इसमें सबसे पहले तो आप जानिए कि सीटेट जो है कंपलसरी है, यानी सीटेट आपके पास होना चाहिए। सीटेट के साथ साथ इस बार जो पहले जो डीएलएड की डिग्री मांगते थे, डीएलएड की डिग्री मांगते थे, इसके साथ बीएड भी इन्होंने एलिजिबल कर दिया है। तो दो चीज़ आपको पीआरटी के लिए चाहिए, सीटेट चाहिए, आपको प्राइमरी लेवल का पास होना चाहिए, प्लस डीएलएड या बीटीसी जिसको कहते हैं वो क्लियर आना चाहिए या बीएड आना चाहिए। इसमें आपको एनटीटी का भी ऑप्शन मिलता है तो उसको भी देख लेंगे। लेकिन इस बार जो बीएड है उसको एलिजिबल किया गया, लेकिन उसमें इन्होंने नोटिस में लिखा हुआ है कि बीएड को मान्यता दी गई है कोर्ट का अंतिम आदेश आने तक। कोई सुप्रीम कोर्ट में बीएड के अर्हता को लेके मामला चल रहा है तो उसको लेके यहाँ पे दी गई है। तो यानी पीआरटी के लिए सिंपली आपका क्या रहना चाहिए, सीटेट पहली बात, प्लस बीएड या बीटीसी, ये दोनों रहना चाहिए आपके लिए। तो पीआरटी में इसके अलावा आपको कुछ नहीं चाहिए। जिन्होंने डीएलएड कर रखा वो भी एलिजिबल हैं, बीटीसी किया हुआ उसी का रूप है, और बीएड कर रखा है कोर्ट के आदेश आने तक वो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन सीटेट कंपलसरी है। कितने बच्चे पूछ रहे थे कि सर सीटेट मैंने अभी नहीं डाल रखा है, तो सीटेट एलिजिबल है। पिछली बार किया हुआ था KVS ने कि सीटेट जब KVS का फॉर्म आया था तो उसी समय सीटेट का एग्जाम नहीं हुआ था, तो जिन्होंने सीटेट में अप्लाई किया था तो रजिस्ट्रेशन नंबर से ही वो अपना फॉर्म भर सकते थे। देखिए इस बार फॉर्म जब 5 दिसंबर को ऑनलाइन होंगे तो उसमें इन्होंने ऐसा ऑप्शन कुछ दिया है तभी क्लियर होगा। ओके, अब आते हैं अगला जो हमारा है टीजीटी। टीजीटी के ELIGIBILITY CRITERIA क्या है? पहली पॉइंट कि 50% यूजी में रहना चाहिए आपका, यानी ग्रेजुएट में, ग्रेजुएशन में आपका 50% रहना मस्ट है। 50% से कम वाले अप्लाई नहीं कर पाएंगे। अगर बीए में, बीएससी में आपके 50% से कम है तो आप अप्लाई नहीं करेंगे। पहली योग्यता। सेकेंड चीज़, सीटेट आपको क्वालिफाई रहना चाहिए, ठीक, सीटेट रहना चाहिए। तीसरा बीएड, इसमें केवल बीएड डालेंगे, ध्यान दीजिएगा, ना कि बीटीसी और डीएलएड वाले नहीं डालेंगे। बीटीसी और डीएलएड वाले नहीं अप्लाई नहीं कर सकते। तो टीजीटी के लिए तीन योग्यता चाहिए। पहला यूजी में 50% प्लस सीटेट प्लस बीएड। अगर आपने टीजीटी के फॉर्म आपको अप्लाई करने हैं तो तीन योग्यताएं आपकी हैं, तो आप इसके साथ जा सकते हैं। ओके, क्लियर हुआ। इसके अलावा भी कोई डाउट होगी तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। आइए अगली जो हमारी है पीजीटी, उसके लिए बात कर लेते हैं। पीजीटी के लिए सिंपली आपको जो यूजी की है कि पीजी में आपको 50% मार्क होना कंपलसरी है, यानी पीजी में 50% से कम है तो आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे, देख लीजिएगा। और क्या चाहिए इसके अलावा, बीएड, आपका बीएड होना चाहिए। लेकिन पीजीटी में एक जो सी टेट लगता है, सी टेट कंपलसरी नहीं है। सी टेट नहीं भी रहेगा तब भी आप पीजी का फॉर्म पीजीटी का डाल सकते हैं। तो ये ओवरऑल और आइडिया रही पीआरटी की, टीजीटी की, पीजीटी की। यानी पीआरटी को बीएड वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, सीटेट अगर प्राइमरी सीटेट पास है तो बीएड वाले अप्लाई कर सकते हैं। टीजीटी के लिए बीए में 50%, ग्रेजुएशन में 50% के साथ सीटेट प्लस बीएड रहना चाहिए। और पीजीटी के लिए no CTET, only 50% and BEd रहेगा तो अप्लाई कर सकते हैं। तो ओवरऑल एक क्राइटेरिया का वीडियो था, ELIGIBILITY CRITERIA का। इसके बाद मैं एक डिटेल सिलेबस का वीडियो लाऊंगा। और KVS से रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में करिए, विद इन 1 आवर में आपको उस पर रिलेटेड क्वेरीज की क्लेरिफिकेशन वीडियो मिल जाएगी। ओके, thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।